Hello guys, welcome to the civil point institute Indore. तो हमारा एपिसोड नंबर टू होगा। MPPSC AE exam के रिगार्डिंग नोटिफिकेशन आ चुका है, उसका हमने एपिसोड वन अपलोड किया है। एपिसोड टू के अंदर हम किन पॉइंट पे बात करेंगे, जो फॉर्म फिलअप के दौरान बहुत सारे एस्पिरेंट्स के मन में बहुत सारे डाउट आते हैं, दिन भर में सैकड़ों मैसेज आते हैं सर कि इसमें क्या करना होगा। तो अलग अलग मैसेज का रिप्लाई करने से बेटर है कि और भी एस्पिरेंट के मन में डाउट होंगे, उनका प्रॉपर एक वीडियो बना के एक्सप्लेन किया जाए। तो मैं कुछ छः पॉइंट लिखा हूँ, इन पॉइंट के बारे में आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। पहला पॉइंट है कौन से एस्पिरेंट इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते हैं। दूसरा दूसरी बात यह है कि यदि आप इस फॉर्म को भरने में कुछ ऐसी मिस्टेक्स हैं, यदि आप ये मिस्टेक करेंगे तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। तो यदि आप पहले भी फॉर्म अप्लाई कर चुके हैं M P P S C AE का, तब भी ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा कि आपने गलती तो नहीं की है, यदि गलती की है तो आप उसे सुधार सकते हैं। अदर स्टेट स्टूडेंट अलाउड है कि नहीं है, रोजगार पंजीयन का क्या मामला है इसके बारे में देखेंगे। कौन कौन से ऐसे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स है जिसको आपको ज़रूरत पड़ेगी अभी से लेकर के इंटरव्यू तक। मैक्सिमम एज क्राइटेरिया के बारे में बात करेंगे। अभी रिसेंटली जब अपडेट आया था 2022 के अंदर, है ना, मार्च में आई थिंक आया था, तो उसमें बहुत सारा चेंजेस किया गया है, उसके बारे में देखेंगे। और हालांकि जो फिक्स नंबर वाला पॉइंट है इसके बारे में मैंने पहले भी आपको बताया है एपिसोड नंबर वन के अंदर, थोड़ा सा यहाँ भी देखेंगे। केवल आठ मंथ वन वीक का टाइम बचा है, तो हमारी क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए, किस तरीके से हमें अप्रोच को फॉलो करना है, इस पर भी हम बात करने वाले हैं। तो टोटल छः पॉइंट हैं जिसके ऊपर एक एक करके आराम से समझने का प्रयास करेंगे कि इनका सोल्यूशन क्या है। पहला है कि नॉट अलाउड, मतलब ऐसे कौन से एस्पिरेंट हैं जो M P P S C exam के लिए अलाउड नहीं है। पहला पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट देखो, इसमें लिखा हुआ है नोटिफिकेशन का स्क्रीनशॉट मैंने प्रॉपर लिया है, उसको हाईलाइट करके। यदि कोई भी आप एस्पिरेंट है जिसके ऊपर महिलाओं के विरुद्ध किसी अपराध का दोष सिद्ध ठहराया गया हो, मतलब मान लीजिए आप एस्पिरेंट हैं और आपके ऊपर दहेज का केस लगा है और वो दोषी आप दहेज मतलब दहेज लिए हैं, ये आपको सिद्ध कर दिया गया है, ठीक है, दहेज लिए हैं, कानून के तहत आपको सिद्ध कर दिया गया कि भैया आप दोषी हैं, उस केस के अंदर आप फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते। लेकिन यदि आपके ऊपर केस लगा हुआ है और वो आपका जो केस है अभी चल रहा है, उसका डिसीजन नहीं आया है, तो आप फॉर्म तो भर सकते हैं, लेकिन आपकी ज्वाइनिंग नहीं होगी जब तक आपका केस क्लियर नहीं हो जाएगा। यदि आप दोषी ठहराए जाएंगे कि भैया आपने आप दहेज लिया हुआ है, उस केस के अंदर आपको ज्वाइनिंग नहीं मिलेगी। लेकिन यदि आप ऐसा होता है कि भैया आप दोषी नहीं हैं, उस केस में आपको ज्वाइनिंग हो जाएगी। ये इंपॉर्टेंट बात है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसे हमारे पास सवाल आते हैं, इसलिए मैं ऐसे वीडियो मेरे को बनाना पड़ रहा है, कोई शौक नहीं है। इतने सारे मैसेज कॉल आते रहते हैं सर कि ऐसे में क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे, इसलिए मैं वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। कोई भी एस्पिरेंट है जिसकी दो से अधिक जीवित संतान है।
जिनमें से एक का जन्म 26 जनवरी 2001 को या उसके पश्चात हो। कुल मिला के बात यह है कि दो से ज़्यादा बच्चे नहीं होने चाहिए। 26 जनवरी 2001 से पहले यदि आपके दो बच्चे हैं उस केस में आप तो फॉर्म भर सकते हैं, लेकिन एक बच्चा पहले, दो बच्चे पहले हैं और एक बच्चा बाद में होता है, यानी दो से ज़्यादा बच्चे हैं 26 जनवरी 2001 के बाद, उस केस के अंदर आप इस फॉर्म को नहीं भर सकते हैं। लेकिन ऐसा होता है कि आपके एक बच्चे हैं, ठीक है, और 26 जनवरी 2001 के बाद, 26 जनवरी 2001 के बाद आपके जुड़वा बच्चे होते हैं, दो बच्चे और हो जाते हैं, तो टोटल तीन बच्चे हो गए ना, तो आप फॉर्म को भर सकते हैं, लेकिन वो जुड़वा बच्चे एक साथ हो रहे हैं, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आपके तीन अलग अलग बच्चे हैं, एक बच्चा 26 जनवरी 2001 से पहले का है और दो बच्चे आपके 26 जनवरी 2001 के बाद के हैं, उस केस में आप MPPSC AE का फॉर्म नहीं भर सकते हैं। एक क्लियर कट मेंशन है, इन बातों को ध्यान में रखना है, ठीक है। ये चीज़ें मैंने बता दी। तीसरे दो पॉइंट हो गए ना, दो टाइप के स्टूडेंट इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते, जिनके ऊपर दहेज का केस लगा है और वो कानून के तहत घोषित हो चुका है कि भैया आपने दहेज लिया हुआ है। दूसरा, दो से ज़्यादा बच्चे जिनके हैं वो फॉर्म भर नहीं सकते हैं, कब से कब डेट मैंने बता दिया। तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि यहाँ पर फाइनल ईयर स्टूडेंट्स एलिजिबल नहीं है, फाइनल ईयर स्टूडेंट्स एलिजिबल नहीं है, साफ साफ लिखा है। देखो अभी आपके एक डिपार्टमेंट के अंदर रिक्रूटमेंट आया हुआ है PWD के अंदर, ऐसे अभी WRD और आपका REF के अंदर भी आएगा, वैकेंसी बढ़ेगी, इसके अंदर वैकेंसी मेंशन नहीं है लेकिन वैकेंसी इंक्रीज हो जाएगी, ठीक है। मैंने कल के एपिसोड वन में डिटेल में बताया था कितनी वैकेंसी बढ़ेगी, वैकेंसी बढ़ेगी। और हम बात कर लेते हैं क्वालिफिकेशन की। क्वालिफिकेशन में साफ साफ लिखा है कि भैया आपका डिग्री कंप्लीट होना चाहिए, आपकी डिग्री सिविल इंजीनियरिंग के अंदर कंप्लीट होना चाहिए, ठीक है। अब फाइनल ईयर स्टूडेंट इस फॉर्म को एलिजिबल नहीं है, ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने बता दिया कि यदि आप फॉर्म भर देंगे आ, कोई मतलब नहीं, आपका एग्जाम निकल भी जाता है ना तो बाद में आप रिजेक्ट कर दिए जाएंगे, इन एलिजिबल ठहरा दिए जाएंगे। तो फाइनल ईयर स्टूडेंट इसमें एलिजिबल नहीं है, ठीक है। वो किस एग्जाम को टारगेट कर सकते हैं उसके बारे में अलग एपिसोड में हम बात करेंगे, ठीक है। आगे हम बात कर लेते हैं तो कौन कौन से स्टूडेंट्स इस फॉर्म को नहीं भर सकते हैं, आपको चीज़ें क्लियर हो गई बीटेक वाले, और दो पॉइंट मैंने ऊपर आपको बता दिए हैं। आगे हम बात कर लेते हैं, आगे हम बात कर लेते हैं दूसरे पॉइंट के ऊपर। अच्छा, तीसरा पॉइंट आ गया, कोई नहीं, तीसरे पॉइंट के ऊपर हम डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। तीसरा पॉइंट है कि अदर स्टेट के जो एस्पिरेंट्स हैं इस एग्जाम के फॉर्म को भर सकते हैं कि नहीं भर सकते हैं। तो अदर स्टेट स्टूडेंट्स अलाउड है, एस इस फॉर्म को भर सकते हैं। अब आपके मन में सवाल आएगा सर रोजगार पंजीयन कैसे बनाना है, तो आपको रोजगार पंजीयन नहीं बनवाना है। इसमें साफ साफ आठ तीन दो हज़ार बाईस हाई कोर्ट जबलपुर के द्वारा ये चीज़ें क्लियर कट बता दी गई है कि रोजगार कार्यालय पंजीयन से मुक्त रखा गया, मतलब रोजगार कार्यालय पंजीयन आपका नहीं होगा तब भी काम चलेगा और बनवाएंगे भी आप कैसे, तो रोजगार पंजीयन की कोई नीड नहीं है। अदर स्टेट के एस्पिरेंट्स MPPSC exam के लिए फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। दूसरा इंपॉर्टेंट बात है कि जो मध्य प्रदेश के मूल निवासी स्टूडेंट हैं, ठीक है, जब आप फॉर्म अप्लाई करेंगे उस टाइम पे रोजगार पंजीयन की नीड नहीं होगी, लेकिन इंटरव्यू के टाइम पे आपके रोजगार पंजीयन की नीड होगी, तो आप रोजगार पंजीयन बनवा लीजिएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, इसलिए मैंने चीज़ें बता दी हैं, ठीक है, इसलिए मैंने चीज़ें बता दी हैं। तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि यदि आप किसी गवर्नमेंट जॉब के अंदर हैं तो आपके पास नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट होना इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग बनवा लीजिएगा, ये बहुत काम की चीज़ होती है, ठीक है। नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, उस केस में यदि आपके पास रोजगार पंजीयन नहीं है तब भी काम चल जाएगा, ठीक है। तो नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट जो किसी सरकारी डिपार्टमेंट के अंदर या फिर ऑटोनॉमस डिपार्टमेंट के अंदर वर्किंग है उनके लिए नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट इंपॉर्टेंट है। तो मैंने तीन चीज़ें बता दी कि अदर स्टेट स्टूडेंट अलाउड है, ठीक है, ये चीज़ें क्लियर हो गई। अब हम बात करेंगे एज क्राइटेरिया के ऊपर। एज क्राइटेरिया क्या है? आपकी आयु, आपकी एज 21 साल पूरी होनी चाहिए और 40 साल से कम होनी चाहिए, ठीक है। 21 वर्ष की पूरी हो और 40 से कम हो। अब जो 21 से कम है और आपकी बीटेक भी कंप्लीट हो गया तब भी आप फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकते। अब उसके लिए भैया हम कुछ नहीं कर सकते, ये तो आपके नोटिफिकेशन में क्लियर कट मेंशन है, ठीक है। ऐसा बहुत कम होता है कि इक्कीस साल के अंदर बीटेक हो जाए, बट यदि किसी का हो गया है, ठीक है, तो अब पता नहीं आप कितने जीनियस थे पढ़ने में, आपका हो गया है, ठीक है, तो उस केस में आप इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते हैं। अब अच्छा, आयु की जो एज कैलकुलेशन है आपका एक एक दो हज़ार तेईस, एक जनवरी दो हज़ार तेईस के अकॉर्डिंग होगी। ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, ये तो सबको पता था कि इक्कीस साल मतलब होने कंप्लीट होने चाहिए, चालीस से कम होने चाहिए। अब एज रिलैक्सेशन किसको किसको मिलेगा उस पर हम बात कर लेते हैं बहुत अच्छे तरीके से, ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो एज रिलैक्सेशन किसको किसको मिलेगा, एज के अंदर जो आपको पाँच साल का छूट मिलता है और कुछ विशेष स्पेशल कुछ ऐसे क्राइटेरिया होती है इसमें तीन साल का और मिलता है, तो टोटल कितना हो जाता है फोर्टी एट ईयर। लेकिन फोर्टी एट ईयर से ज़्यादा किसी भी क्राइटेरिया के अंदर एलिजिबल नहीं है, ये इंपॉर्टेंट बात है। हम बात कर लेते हैं, चाहे आप एस टी कैटेगरी से आते हैं, चाहे आप एस सी कैटेगरी से आते हैं, आप ओ बी सी कैटेगरी से आते हैं, आप जनरल के फीमेल कैंडिडेट हैं, जनरल के फीमेल कैंडिडेट हैं, तब भी आपको एज रिलैक्सेशन पाँच साल का मिलेगा। कितने का मिलेगा? पाँच साल का, यानी फोर्टी फाइव ईयर्स तक के जो पर्सन है वो फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। एफ टी मेल फीमेल दोनों, एस सी मेल फीमेल दोनों, ओ बी सी मेल फीमेल दोनों, और जनरल कैटेगरी के फीमेल कैंडिडेट को ध्यान से समझना, जनरल कैटेगरी के फीमेल कैंडिडेट की कैंडिडेट को पाँच साल का एज रिलैक्सेशन मिलेगा, ये इंपॉर्टेंट बात है।
कुछ यहाँ पास क्राइटेरिया दी है, एक क्राइटेरिया आपको पढ़नी पड़ेगी, ठीक है। एक क्राइटेरिया यहाँ पास लिखा हुआ है जिनको तीन साल का एडिशनल छूट मिलता है। नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लेना है, नीचे डिस्क्रिप्शन की लिंक दी, दी है, ज्वाइन कर लीजिए, नोटिफिकेशन वहाँ मैं डाल दूंगा, या फिर आप उसको कहीं मतलब साइट से जाकर डाउनलोड करके यदि इस कैटेगरी में आप आते हैं, किस कैटेगरी में आते हैं, मध्य प्रदेश शासन सामान्य प्रशासन विभाग के परिपत्र क्रमांक, यहाँ क्रमांक वगैरह सब दिया हुआ है, इस क्राइटेरिया में यदि आते हैं तो आपको तीन वर्ष की एडिशनल छूट मिलेगी, यानी पैंतालीस वर्ष के स्थान पर आपको अड़तालीस वर्ष की छूट मिलेगी, ठीक है। एज अड़तालीस साल के अंदर तक के लोग फॉर्म भर सकते हैं, ये चीज़ें हैं। लेकिन इसमें कम ही लोग आते हैं, ये वाला चीज़ क्लियर होना चाहिए कि पाँच साल किन किन लोगों को मिल रहा है। इसके अलावा इसके अलावा एक बहुत इंपॉर्टेंट बातें हैं, मैं बता देता हूँ, दस मिनट, हाँ ठीक है। तो आप फोर्टी फाइव ईयर्स किसको किसको मिल रहा है, लेकिन कुछ जनरल के कैंडिडेट होंगे, उनके मन में डाउट होगा, सर ऐसा कोई क्राइटेरिया है क्या जिसके अंदर जनरल के बॉयज़ को भी 45 इयर्स का एज रिलैक्सेशन मिल जाए, यानी पाँच साल का एज रिलैक्सेशन मिल जाए? हाँ मिलेगा। प्रोत्साहन स्वरूप एप्रिसिएशन के रूप में कुछ छूटें दी जाती हैं। वो कैसे दिया है, यदि कोई जनरल कैटेगरी का जनरल कैंडिडेट, जनरल कैटेगरी का कोई लड़का किसी अन्य कैटेगरी के अनुसूचित जात, अनुसूचित जनजाति, F T, F C, O B C के गर्ल से शादी कर लेता है, यानी अंतरजातीय विवाह हो जाता है उसका, तो उस केस के अंदर उन दंपतियों को क्या होगा, पाँच वर्ष की छूट मिलेगी। मतलब फिर समझ लो आप, यदि आप जनरल कैटेगरी के बॉयज़ हैं, ठीक है, जनरल कैटेगरी कोई लड़का F T, F C, O B C किसी कट, अन्य कैटेगरी के स्टूडेंट, अन्य कैटेगरी के लड़की से शादी कर लेता है, उस केस के अंदर उसको पाँच साल का एज रिलैक्सेशन मिलेगा। अब यहाँ दिमाग मत लगाना कि सर मैंने पहले नहीं किया होता तो मेरे को फ़ायदा मिल जाता है, ठीक है। ये चीज़ें हैं जो पहले किए हैं उनको फ़ायदा मिलेगा। अंतरजातीय विवाह प्रोत्साहन योजना है, ठीक है, अंतरजातीय विवाह प्रोत्साहन योजना के तहत उनको पाँच साल का छूट मिलेगा। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट, यदि आप जनरल कैटेगरी के हैं तब भी यदि आपको विक्रम पुरस्कार मिला है, ठीक है, खेल के अंदर, उस केस के अंदर आपको पाँच साल का छूट मिलेगा। विक्रम पुरस्कार के अंदर, विक्रम पुरस्कार यदि आपको मिला है खेल के लिए तो पाँच साल को छूट मिलेगा। ये इंपॉर्टेंट बात है। ये दो चीज़ें मैंने आपको क्लियर कट बता दी है, ठीक है। अच्छा, ये छूट किनको किनको मिलेगा? ये केवल और केवल उनके लिए है जो मध्य प्रदेश के मूल निवासी हैं, ठीक है। मध्य प्रदेश के जो निवासी नहीं है, अदर स्टेट के एस्पिरेंट्स हैं जो इसके लिए एलिजिबल हैं, उनको ये छूट नहीं मिलेगी और ये सभी के सभी जनरल कैटेगरी में काउंट होंगे, ठीक है, जनरल कैटेगरी में काउंट होंगे। ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा हम बात कर लेते हैं कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जस्ट अ मिनट, ठीक है। पिछले अभी दो आपका जो फरवरी के अंदर, फरवरी 2022 के अंदर ही हाई कोर्ट जबलपुर के द्वारा कुछ अमेंडमेंट किए गए हैं कि जो इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन के अंदर आते हैं उनको भी छूट मिलेगा, पाँच वर्ष का छूट मिलेगा, जो तीन वर्ष का एडिशनल क्राइटेरिया वाला छूट वो भी मिलेगा, तो ई डब्ल्यू एस के कैंडिडेट को भी छूट मिलेगा। अब कुल मिला के बात है, थोड़ा सा समरी कर लेते हैं, ठीक है, बहुत कुछ हो गया छूट वाली बात। अब हम बात कर लेते हैं एक्चुअल में छूट किनको किनको मिल रहा है। देखो सारे कैटेगरी के एक्सपीरियंस इसके अंदर आते हैं, एफ टी कैटेगरी आता है, एस सी आता है, जनरल आता है, ओ बी सी आता है, आपका ई डब्ल्यू एफ कैंडिडेट आते हैं, ठीक है, हैंडीकैप्ड आते हैं, हैंडीकैप्ड आते हैं। तो छूट किनको किनको मिल रहा है? पहली बात तो छूट तो सबको मिल रहा है except general, F T category, S C, O B C, economical weaker section, handicapped, इन सबको पाँच साल का एज रिलैक्सेशन मिल रहा है और तीन साल का एडिशनल वाला। तो आपको 48 ईयर का मिल रहा है, या फिर 48 में तो कम ही आएंगे, आप 45 ले लो, ठीक है, 45 ले लो, 45 साल, पाँच साल का एज रिलैक्सेशन मिल रहा है। लेकिन कुछ स्पेशल क्राइटेरिया है, जैसे जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट को मान लीजिए विक्रम पुरस्कार मिला हुआ है, अंतरजातीय विवाह किया हुआ है, ठीक है, उस केस के अंदर इसको रिलैक्सेशन मिलता है, ठीक है, उस केस के अंदर इनको रिलैक्सेशन मिलता है। ये मैंने बात कर ली। और केवल और केवल जो एमपी के निवासी हैं, जिनका रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट है मध्य प्रदेश के हैं, क्योंकि लास्ट में ना आपको लगेगा रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट, ठीक है, जब डॉक्यूमेंट आप वो करते हैं ना, जमा होता है, उस केस में लगता है। तो रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट जिनके पास है कि मध्य प्रदेश के निवासी हैं, उनको ये छूट का फ़ायदा मिलेगा अगर state candidate as a general candidate apply करेंगे, जो भी क्राइटेरिया है। तो एज रिलैक्सेशन के बारे में आपकी चीज़ें क्लियर हो गई हैं। आगे हम बात करते हैं कि मैंने क्या लिखा है, ये गलती करेंगे तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। गलती क्या होती है? अब बोलेंगे फिर ये गलती भी हो जाती है जो ये एग्जाम को दे रहा है, बिल्कुल ये गलती हो जाती है। सब इंजीनियर के अंदर बहुत से एक्सपीरियंस के हमारे पास मैसेज आए थे कि क्या होता है कि फ़ोटो फ़ोटो के बारे में थोड़ा लिखा हुआ है। फ़ोटो आपका क्या होना चाहिए, पहली बात तो आपका न्यू फ़ोटो होना चाहिए, ठीक है, न्यू फ़ोटो होगा तो सही रहता है। इसके अंतर्गत तीन चार चीज़ें हैं कि आपके आपने या फिर एक टोपी लगा के अपने फ़ोटो खिंचा लिया या अपने ब्लैक चश्मे के द्वारा फ़ोटो खिंचा लिया, ठीक है, तो उसके द्वारा वो फ़ोटो आप लगा देते हैं, वो फ़ोटो आपका कैंसिल हो जाएगा, उसके द्वारा आपका फॉर्म भी रिजेक्ट हो जाएगा। तो ध्यान ये रखना है कि जो पांच पॉइंट है इनको पढ़ लेना, ठीक है, स्क्रीनशॉट लेकर के, मैं इसको नहीं पढ़ने वाला अभी, इसको आपको खुद को पढ़ना है। तीन चीज़ें बता देता हूँ, सेल्फी फ़ोटो नहीं लगेगा, आप डार्क चश्मा या फिर टोपी पहन करके फ़ोटो, उस वाले फ़ोटो को यूज नहीं कर सकते हैं। यदि आप चश्मे का यूज करते हैं तो भैया ट्रांसपेरेंट चश्मा होना चाहिए और उसके अंदर कोई रिफ्लेक्शन ना आए, ठीक है, आपके दोनों आंखें प्रॉपर स्पष्ट दिखती रहे, ये इंपॉर्टेंट है, नहीं तो आपके फॉर्म कैंसिल हो जाएंगे। अभी एस एस सी में भी ऐसे हुआ था, बहुत सारे फॉर्म कैंसिल हुए हैं। तो इन बातों को ध्यान में रखना है ताकि बाद में इतना मेहनत करेंगे, सात आठ महीने की पढ़ाई करेंगे, बाद में आपका फॉर्म भी रिजेक्ट हुआ, कोई मतलब नहीं बनता इन चीज़ों का।
कोई मतलब नहीं बनता इन चीज़ों का, ठीक है। ये मैंने बता दिया। अच्छा, कुछ मैं एक इंपॉर्टेंट बात और बता देता हूँ, शायद मेरे पॉइंट में लिखा नहीं है कि अभी आपको लग रहा है ना कि वैकेंसी बहुत कम है, केवल अठारह पोस्ट है, फॉर्म अप्लाई करें कि ना करें। इस बार नोटिफिकेशन में साफ साफ मेंशन है कि यदि वैकेंसी बढ़ती है तो फॉर्म रीओपन नहीं होगा, होता है नहीं होगा तो बाद में देखा जाएगा, लेकिन साफ साफ नोटिफिकेशन मेंशन है फॉर्म रीओपन नहीं होगा। जो कैंडिडेट फॉर्म को अप्लाई नहीं करेंगे वो बाद में एलिजिबल नहीं होंगे इस एग्जाम के लिए। तो आपको ध्यान में रखना है कि फॉर्म को अप्लाई कर देना है। यदि आप प्रिपरेशन करना चाहते हैं, आपका मन है कि भैया वैकेंसी मान लो चार सौ हो गई, आपकी वैकेंसी ढाई ढाई सौ तो होगी ही होगी, और वैकेंसी मान लो बढ़ गई, चुनावी ईयर है, उस केस में आपको लगता है मेरे को तैयारी करनी है, तो यदि आप फॉर्म अप्लाई नहीं किए तो फिर कोई मतलब नहीं बनता, आप एलिजिबल ही नहीं होंगे, एग्जाम कैसे देंगे। ये इंपॉर्टेंट बात थी, ठीक है। अच्छा, अब आप फॉर्म भरते समय मान लीजिए कुछ गलती कर देते हैं तो आप सब कुछ एडिट कर सकते हैं, ठीक है, सब कुछ आप एडिट कर सकते हो, चार्जेबल रहता है, पचास रुपये के आसपास कुछ लगता है। लेकिन यदि आपने अपने नेम में गलती कर दी, यदि आपने अपने नेम में गलती कर दी तो उसको आप एडिट नहीं कर सकते, फिर आपका गया फॉर्म। यदि आपने नेम में अपने गलती कर दी, स्पेलिंग मिस्टेक कर दिया, उस केस के अंदर आपका फॉर्म दोबारा फिर एडिट नहीं होगा। ये साफ साफ चीज़ें मेंशन है, ये इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने डिस्कस कर दिया। अब अब जब आप फॉर्म भरेंगे ना तो कोई डॉक्यूमेंट वहाँ अपलोड नहीं होगा इस बार, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट से जब आप फॉर्म अप्लाई करते हैं, ये आप एग्जाम इसलिए दे रहे हैं ना कि आपका फाइनल सिलेक्शन हो, आप फाइनल मेरिट लिस्ट में आओ इंटरव्यू के बाद भी, तो इसके लिए इंपॉर्टेंट है कि आपके पास एज सर्टिफिकेट होना चाहिए, आपके पास जो क्वालिफिकेशन है वो संपूर्ण होना चाहिए, यदि आप किसी गवर्नमेंट जॉब के अंदर उसका सर्टिफिकेट होना चाहिए, हैंडीकेप्ड सर्टिफिकेट होना चाहिए, अपडेट होना चाहिए, जिला चिकित्सालय के द्वारा प्रमाणित होना चाहिए। तो ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है। बाद में जब डॉक्यूमेंट आपका होगा वो सब चीज़ें क्लियर कट वहाँ आपको जमा करनी पड़ेगी, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके बारे में मैं डिटेल में वीडियो बनाऊंगा, ठीक है, किस तरीके से आपको क्या फॉर्म वगैरह भरना पड़ता है, लेकिन ये चीज़ें होना चाहिए। आपका जब आप फॉर्म भरेंगे तो उस केस में आपका एक बर्थ सर्टिफिकेट, बर्थ सर्टिफिकेट जो कोई टेंथ या ट्वेल्थ आप लगा सकते हैं, वो आपका अप्लीकेबल हो जाएगा और वहाँ से एज भी काउंट हो जाती है। बाकी आप खुद से फॉर्म भर सकते हैं, वो बताने की ज़रूरत नहीं है। फिर भी कोई डाउट आता है तो आप मेरे को बता देना व्हाट्सअप में, ए, इसके इस वीडियो में कमेंट करके, सर मैं ये डाउट आ रहा है तो मैं उसके बारे में अलग से कोई वीडियो बना दूंगा। तो अभी तक के जो भी डाउट थे आपके, आई थिंक सारे ही डाउट क्लियर हो गए हैं, ठीक है, कि ये मैंने पांच डाउट को बहुत अच्छे से क्लियर कर दिया, ठीक है। अब आपका लास्ट वाला है, only one only eight months and one week left for examination. तो अब क्या करें, आठ महीने और एक वीक का टाइम है, लास्ट में क्या करें, थोड़ा सा हम आपको गाइड कर देते हैं, इसके बाद इस वीडियो को एंड करने वाला हूँ। फिर भी आपके मन में कोई भी डाउट होगा एपिसोड के रिगार्डिंग, कोई फॉर्म भरते टाइम डाउट आता है, किसी बुक्स, कुछ कोर्स, कुछ भी होता है ना, तो आप लोग कमेंट कर देना, उसके बारे में डिटेल में अगले एपिसोड में बात कर लेंगे।
अगला हमारा जो छठवां पॉइंट है, उस पॉइंट के अंदर क्या लिखा है कि भैया हमारे पास केवल आठ मंथ का टाइम बचा है, आठ मंथ का टाइम बचा एक वीक का, तो एक वीक तो छोड़ दो लास्ट का टाइम, यानी टू फोर्टी डेज आपके पास टाइम बचे हुए हैं, ठीक है। अब इसमें आप समझते हैं कि हमें तैयारी कैसे करनी पड़ेगी, हमारा क्या अप्रोच होना चाहिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब इस आठ महीने के टाइम में ना आप इतने बड़े एग्जाम को टारगेट कर रहे हैं तो आपको लास्ट में दो मंथ रिवीजन और टेस्ट के लिए देना ही पड़ेगा। आप लास्ट के दो मंथ आप सिलेबस कंप्लीट करने में नहीं लगा सकते हैं, तो इसको तो आपको मानना पड़ेगा हमारे पास केवल छः महीने का टाइम है, हमारे पास तो केवल वन एट्टी डेज टाइम है। वन एट्टी डेज में कंप्लीट सिलेबस को कवर करना है, टेक भी कवर करना है, नॉन टेक भी कवर करना है, और ये पाँच सौ नंबर की तैयारी बहुत अच्छे से हमें करनी है, ठीक है। साढ़े चार सौ आपका पेपर होगा, लेकिन पचास नंबर इंटरव्यू की तैयारी साथ में ही हो जाती है, ठीक है। जो टेक्निकल एक्सपेक्ट होता है सब कुछ साथ में ही हो जाता है। तो 180 डेज के अंदर कैसे तैयारी करेंगे? 180 डेज के अंदर आपको लगभग 800 से लेकर के हज़ार घंटे के, आप तो हज़ार घंटे मानो तो मैं तो हज़ार घंटे पढ़ाने वाला हूँ इस बैच के अंदर, ठीक है, बहुत ही डिटेल इन डेप्थ बहुत अच्छे से, तो हज़ार घंटे आपको पढ़ने पड़ेंगे। अब आप दिमाग लगा सकते हैं आपको कितना ज़्यादा वर्क करने की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है, कितना ज़्यादा वर्क करने की ज़रूरत पड़ेगी। तो छः मंथ में तो आपको सिलेबस बहुत अच्छे से फिनिश करना है। इसके बाद आपको प्रॉपर तरीके से पी वाई क्यूज करने होंगे, टेस्ट रील लगानी होगी, प्रॉपर रिवीजन करना होगा। तो अभी आपके पास बहुत अच्छा टाइम है प्रिपरेशन स्टार्ट करने का। ऐसा आप सोच रहे होंगे ना कि हमें मार्च की बात करेंगे, अप्रैल की बात करेंगे, उस केस के अंदर ना बहुत मुश्किल हो जाता है सिलेबस कंप्लीट करना, ऊपर ऊपर से कुछ भी पढ़ के चले जाते हैं, लेकिन सारे सब्जेक्ट का इक्वल वेटेज है, तो अब क्या ही करेंगे। प्रॉपर वेल डिफाइंड सिलेबस होता है, बहुत ही अच्छा सिलेबस होता है, पढ़ने में मज़ा आता है इस सब्जेक्ट के अंदर, ठीक है। आप सब इंजीनियर वगैरह में देखे होंगे प्रॉपर वेल डिफाइंड नहीं रहता, लेकिन इसके अंदर वेल डिफाइंड सिलेबस होता है। तो आपको पढ़ने में नहीं, टू दी पॉइंट पढ़ना, जो कुछ सिलेबस में दिया है उसको बहुत अच्छे से क्लियर करना होता है। तो अभी छः मंथ का टाइम मान के चलो आप लोग, क्योंकि मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, ये आपका कौन सा ट्वेंटी नाइन है ना, ट्वेंटी नाइन जनवरी आज है, उनतीस जनवरी आपका आई थिंक है, ठीक है। तो उनतीस जनवरी को मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। अब आप इसके बाद हो सकता है आप इस वीडियो को अभी देखें, हो सकता है वीडियो को दो तीन मंथ बाद आप देखें, जब भी आप वीडियो को देखते हैं तो आपको पता चलेगा कि प्रिपरेशन में पहले स्टेट स्टार्ट करनी थी, अब तो बहुत सारे सिलेबस को कवर करना बहुत मुश्किल होगा। आप कहीं ऑफलाइन ऑनलाइन कोचिंग भी ज्वाइन करते हो तो बहुत मुश्किल हो जाएगा सिलेबस कवर करना, टीचर करवाएंगे कैसे, टाइम ही नहीं बचेगा। तो तो ये इंपॉर्टेंट बात है कि आप अभी से तैयारी कर तैयारी करना शुरू कर दो। यदि आप जॉब के अंदर है ना तब भी आप तैयारी कर सकते हैं, डेली के चार पाँच घंटे पढ़ाई करेंगे ना तो अच्छे से तैयारी हो जाएगी। डेली के पाँच घंटे देने ही पड़ेंगे यदि आपको ए एन में सिलेक्शन लेना है तो। ए एन में सिलेक्शन लेने के लिए पाँच घंटे मैंडेटरी देना, वो तो देना ही पड़ेगा, ठीक है। कभी पाँच दे दिया तो कभी सात दे दिया, कभी तीन दे दिया, वो चलने वाला है, लेकिन जॉब के साथ भी तैयारी की जा सकती है। ये अगले एपिसोड में बताएंगे टाइम मैनेजमेंट के बारे में। मैंने एपिसोड वन के अंदर सिलेबस का प्रॉपर डिस्कशन किया है, उसका लिंक मैं दे दूंगा, उसको भी आप लोग देख लेना। ये आपके टेक्निकल के सिलेबस है, टोटल ग्यारह बारह सब्जेक्ट आपको पढ़ने होंगे, टोटल बारह सब्जेक्ट पढ़ने होंगे। ये सब्जेक्ट आप देख लो एक बार, ठीक है। और MPPSC AE 2022 की जो वैकेंसी है, 23 में जो एग्जाम हो रहा है ना, इसके लिए The Civil Point ने बैच लॉन्च कर दिया है। आप वहां से भी कोर्स को ज्वाइन करके बहुत अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। क्या फीचर्स हैं थोड़ा सा हम डिस्कस कर लेते हैं। ये आपको प्रॉपर सब्जेक्ट दिए हुए हैं। मैंने ऐप के अंदर शेड्यूल भी अपलोड कर दिया है, कौन सब्जेक्ट कब कंप्लीट होगा उसको भी आप एक बार देख सकते हैं। यहाँ पर किस सब्जेक्ट को कितने आवर्स में करवाया जाएगा, अप्रॉक्सीमेट आवर है, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, ठीक है, वो पढ़ाते दौरान चीज़ें हो जाती हैं, ठीक है। तो ये सारे सब्जेक्ट आपके इतने आवर्स में होंगे, प्रॉपर यहाँ लिखा हुआ है। टेक के साथ आपका नॉन टेक भी होगा, टेक के साथ आपका नॉन टेक भी कवर होगा। लगभग 130 आवर्स के आसपास लेक्चर बनेंगे नॉन टेक के अंदर, तो ये आप लोग काउंट कर सकते हैं। कोर्स के फीचर क्या है, ये साइलेंट पॉइंट यहाँ लिखे हुए हैं। इस कोर्स की जो वैलिडिटी रहने वाली है 2 साल की रहेगी। आप अनलिमिटेड टाइम इसको देख सकते हैं। हर एक सब्जेक्ट के डेमो लेक्चर अवेलेबल उन डेमो लेक्चर को देख सकते हैं। ज्वाइन करने से पहले आपको प्रॉपर जूम सेशन मिलेंगे। जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो आपके ए एग्जाम में हेल्प करने वाले, चाहे वो ई एफ ई के इजी एंड मॉडरेट लेवल के हों, चाहे वो गेट के इजी एंड मॉडरेट लेवल के हों, चाहे एस एस सी जे ई के अच्छे वाले क्वेश्चन हों, चाहे आपके M P P S C A के क्वेश्चन हो, सब कुछ क्लास के दौरान प्रॉपर वे में करवा दिया जाएगा, ठीक है। ऑलरेडी आपकी लग एक महीने हो गए ना, 1 जनवरी से बैच हमारा लॉन्च हुआ है, तो जितनी भी क्लासेस हो गई है ना उन सब का एक्सेस आपको मिल जाएगा, कोई इशू नहीं है। ये सभी क्लासेस रिकॉर्डेड फॉर्म में होती हैं, लाइव क्लासेस नहीं होती, तो कोई डिस्ट्रैक्शन नहीं होता। हम लाइव आपके डाउट क्लियर करते हैं जूम के थ्रू, और ऐप में चैट का ग्रुप है, जब आप डाउट को डालते हैं तो आपके प्रॉपर डाउट क्लियर होते हैं। तो रिकॉर्डेड क्लास के अंदर कोई डिस्ट्रैक्शन होता ही नहीं है ना। अदरवाइज क्या होता है कि मान लीजिए लाइव क्लास चल रही है और एस्पिरेंट पूछते हैं उस टाइम पे, सर ये गलती हो गई है, सर हमारे ऊपर दहेज का केस लगा है, हम फॉर्म अप्लाई करें कि ना करें, या तो टीचर पढ़ाए या तो रिप्लाई करे। इसलिए मैंने रिकॉर्डेड क्लास रखी है, आप उसको डबल स्पीड पे भी देख सकते हैं। लाइव के अंदर आप डबल स्पीड पे नहीं देख पाते, तो रिकॉर्डेड का सबसे बड़ा यही फायदा होता है। आपको डाउट आ रहा है चैट में डालिए, आपको जूम सेशन मिल रहे हैं वीकली, उसका फ़ायदा उठाइए, ठीक है। आपको कभी प्रॉब्लम होती है ना, किसी में डाउट आता है, सर मेरा जूम सेशन असाइन करवा दीजिए, मेरे को डाउट पूछना है, आपको बोलना पड़ेगा। आपको वहाँ पर आ, ए, मैंने एक ओपन चैट ग्रुप बना रखा है, जितने भी एस्पिरेंट्स उस बैच को ज्वाइन किए हैं, फाउंडेशन बैच MPPSC AE 2022 वाला, उसमें मैंने चैट का ग्रुप बना रखा है। उस चैट के अंदर आप डालिए, सर हमें जूम सेशन असाइन करवा दीजिए, मेरे को डाउट आ रहा है, आपका जूम सेशन असाइन करवा दिया जाएगा सेम डेज, ठीक है, सेम डेज के अंदर, तो आपके डाउट तो क्लियर हो जाएंगे क्लास के अंदर ही, कोई इशू नहीं आएगा। तो रिकॉर्डिंग वीडियो लेक्चर के अंदर आप डबल स्पीड पे देख सकते हैं, ठीक है, डबल स्पीड पे देख सकते हैं, लेक्चर को रिपीट कर सकते हैं, कोई डिस्ट्रैक्शन नहीं होता, इसलिए मैंने रिकॉर्डिंग रखा है, तो कोई इशू नहीं होगा। मान लीजिए अभी कोई क्लास आज अपलोड हुई, 4 घंटे क्लास, आपने वीडियो लेक्चर को देख नहीं पाया, उस केस के अंदर अगले दिन भी वीडियो को आप देख पाएंगे, ये फैसिलिटी ऐप के अंदर रहेगी। तो सब कुछ बहुत अच्छे से कवर होने वाला है। कौन कौन से क्वेश्चन होंगे, क्या होंगे, सारा फीचर यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है।
अच्छा, इस बैच को एक्सेस करने के लिए क्या करना पड़ेगा, आपको द civil point app को डाउनलोड करना है। कोई भी आपके मन में सवाल है इस बैच के रिगार्डिंग तो इस नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। इस तरीके का बैनर दिखेगा, वहाँ जाके ज्वाइन कर लेना है। अभी आपके पास मौका है, बहुत ही कम फीस के अंदर ये आपको कंटेंट मिल रहा है टेक प्लस नॉन टेक का। बाद में फीस बढ़ जाएगी तो इसके लिए कोई जिम्मेदार नहीं है, क्योंकि टाइम के साथ फीस तो बढ़ते ही बढ़ती है। आपने सब इंजीनियर भी देखा तभी भी देख सकते हैं। बहुत कम फीस के अंदर बहुत ही इफेक्टिव वे में कंटेंट मिल रहा है डेडिकेटेड MPPSC AE exam के लिए, ठीक है, डेडिकेटेड MPPSC AE exam के लिए। ऐसा नहीं है कि आपको किसी भी एग्जाम में कुछ भी पढ़ा रहे हैं, जो आपके सिलेबस में दिया है प्रॉपर उसी उसी को हम बेसिक टू एडवांस कवर कर रहे हैं। जिनकी तैयारी बहुत अच्छे से है उनको भी फ़ायदा है, जिनकी तैयारी नहीं है वो भी बैचेस को ज्वाइन करके बेसिक से पढ़ सकते हैं। दोनों तरीके की चीज़ें हैं। अब जिनकी तैयारी है, मान लीजिए आपने पहले से कहीं से पढ़ रखा है, ठीक है, तो इसके अंदर जो नए नए क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे, नए नए कॉन्सेप्ट मिलेंगे, जो टॉपिक आपके मिसिंग होंगे वो प्रॉपर वे में कवर हो जाएंगे, ठीक है, वो प्रॉपर वे में कवर होंगे। और थोड़े ही दिनों के अंदर जैसे आपके सब्जेक्ट कंप्लीट होते जाएंगे ना, आपके सब्जेक्ट वाइज टेस्ट सीरीज भी स्टार्ट हो जाएगी, सब्जेक्ट वाइज टेस्ट सीरीज भी स्टार्ट हो जाएगी प्रॉपर तरीके से। जिस तरीके से आपका ओ एम आर पेपर होता है ओ एम आर शीट के अंदर, वैसे ही आपको शीट मिलेगी। आप उसका प्रिंट आउट निकलवा करके प्रॉपर क्वेश्चन को अटेम्प्ट करेंगे। एक मंथ के अंदर ये स्टार्ट हो जाएगा, इसमें ज़्यादा हम डिले नहीं करेंगे, ऑलरेडी काम स्टार्ट हो चुका है। और अभी हमारा नेक्स्ट एपिसोड आएगा, एपिसोड नंबर थ्री, जिसके अंदर हम इंपॉर्टेंट बुक्स के बारे में डिस्कस करेंगे, टेक प्लस नॉन टेक दोनों के लिए। और कुछ आपको जो भी डाउट है ना, आप लोग कमेंट कर दीजिए, उन डाउट को भी अगले एपिसोड के अंदर हम कंसिडर कर लेंगे। Okay, thank you so much guys, तैयारी करिए बहुत अच्छे तरीके से, ठीक है। Again thank you so much, have a nice day.